हाई गाईज वेल्कम बेक टू माई चैनल वे टू हैपिनेस विट पबली तो फ्रेंट्स आज में फीस का यह क्यामिसा रिस्पी लेके आए हूं जो कि बहुत कम तेल में है और कम टाइम लेता है तो वह है सर्सो फीस और वह है उडिया का बोलते हो उसको माच्छो बेसरो तो स्पून हल्दी हाफ स्पून लालमीच पाउडर और इथर मैं हाप निम्बू को काट के लिए हूं उसका रस तो उस में क्या होगा कि हमारे जो फीस का रोफ लेवर है वो थोड़ा चला जाता है इसको अच्छे से में हाथ से ही मिला दूंगी जिससे फीस में दोना तरब से हलती नमक आच्छे से लग जाए आधा है दो लृसके अच्छे से मिलाना है कप्म तेल में बनाणा है बन तो एदर में देखिए जो जो चाहिए ले ली हूं उसको एधर में लिए धूं गांट करें प्याज को कट के इस clone स्लाइख कर के हूँ और इधर है हमारा हारा मिट्च और एक टामएटर को काट के लिए हूँ अदर छी साथ कोला लैसे को कूत के बनाओंगे सर्सो तेल में इसको तो पेन गरम कर दी थी में इसमें मैं एड करूंगी दो टेबल स्पून मस्टर और और इसमें एड करूंगी हाप स्पून राई और तिन चार हरामेच इधर डाल दूँगी दिखा आप अपने हिसाब से लिजिएगा तो इधर में डाल दूँगी हमारा फीश को एक-एक करके इसी डालना है आपको जैसे सारे फीश का एक तरफ अच्छे से पक जाए देखिए इससे ही में डाल दी इसको मिडियम फ्लेम में ही करना है करीपता में इधर डाल दी थोड़ा सा इसको थोड़ा सा इससे करके आराम से करना है एक साथ ही हमारा सब्ची रेड़ी हो जाएगा और मैं थोड़ा सा लाल मिश पाउटर डालिक थोड़ा कलर के लिए क्योंकि थोड़ा कलर आता है तो फास्ट हम लोग आखों में खाते हैं फीर जाकर ओरजिनल खाना खाते हैं तो दिखने के लिए यम्मी दिखना चाहिए तो थोड़ा सा कलर में कलिए मैं लाल मिच पाउटर लिए थी देखिए थोड़ा थोड़ा मैं दोनों तरब से पलड़ दी हूं और इसमें एड़ कर दी में लेसूं इसको इधर ही सेंटर में थोड़ा सा ही भुनना है क्योंकि फीस का एक साइट ऐसे हमें रखना है थोड़ा सा उसका कलर आ जाएगा और बीच में मैं डाल दी प्याज प्याज को ऐसे ही उपर उपर ही हमें थोड़ा सा ही चलाना है और उसको मैं कभर कर दी फाइप मिनिट्स के लिए फाइप मिनिट्स हो गया है चले चेक करते हैं देखिए प्यास थोड़ा बॉयल हो गया है पग गया है तो अभी हमें फीस को भी पलट दी एक एक करके से ही ऐसे ध्यान से आप उसको पलट एगा देखिए कलर भी आ गया है रेड रेड कलर इसे ही आराम से उसको पलट दिख लेगा और इसमें सेंटर में ही मैं यूज की डाली टामाटर और इधर में डालूंगी दो टेबल स्पुन मॉस्टर्ड पेस्ट शर्षो पेस्ट जो हमारा में इंग्रेडियन्ट है तो उसको यसी थोड़ा सा ही छला गए इसको फिर फाइब मिनिट्स के लिए कबर करना है तो वह थोड़ा स्टीम हो जाएगा बद जाएगा क्योंकि तमाटर में जो पानी है उसको लगने नहीं देगा और तो 5 इनिट्स के लिए इस बदेगे तो फाइब मिनिट्स हो गया है उसको फिर हम चेक कर लेंगे देखिए मस्टर्ड पेस्ट ज्यादा टाइम नहीं लेता है वह दो मिनिट में हो जाता है इधर मैं देड़ कप पाने ली हूं ग्रेवी के लिए निचे भी नहीं लगा है एक तम बहुत ही जल्दी हो जाता है गाइज ट्वंटी मिनिस में ही रेडी हो जाता है हमारा ये कड़ी देखिए इस फीज भी अच्छी से हो गया है और उसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है देखिए इसे इसको एक एक साइट पलड़ दिजेगा दोनों तरफ से मसाला जाएगा अंदर तो इसको एसे ही में तीन-चार मिट के लिए खुले में ही थोड़ा बॉयल कर दी और ग्रेवी डाल थोड़ा जादा है तो मैं हाप स्पूने दर फीर नमक एड़ की नमक आप अपना हिस इसमें थोड़ा एड़ करूंगी हाप टेबल स्पून मस्टर ओयल उपर से ही कच्छा वाला उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है यह अगर आपको तेल नहीं खाना है तो मत डालेगा और विधन में डाली गानिसिन के लिए धन्या पती और जीरा पाउडर उसको एसे ही में कभर करके रगदी फाइव मिनिट्स के लिए तो रेड़ी हो गया हमारा माचो बेसरो मस्टर फीस बहुत एक कम टाइम में राइज और बहुत टेस्टी भी बना है पक्का इसको आप त्राय किजिएगा और अच्छा लगे तो मेरा चैनल को लाइक श्यार किजिएगा थ क्यू